Coronavirus के मामले दिन ब दिन काफ़ी बढ़ रहे हैं। भारत की बात करें तो यहाँ कोरोना के लगभग हजारों मामले सामने आ रहे हैं। ऐसे में देश भर में लॉकडाउन में मिली छूट कोरोना के खतरे को और भी ज़्यादा बढ़ा सकती है। जी हाँ, दुनिया भर में पाँचवें नंबर में आने के बाद अब भारत चौथे नंबर पर आने की ओर है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो भारत दो दिन में ही Coronavirus के केस के मामले में Britain को भी पीछे छोड़ चुका है और चौथे नंबर पर पहुंच सकता है। अभी Britain में दो लाख सत्तासी हज़ार केस हैं, जबकि भारत में दो लाख छहत्तर हज़ार केस हैं। इसके अलावा भारत में मामले बढ़ने की रफ्तार देखें तो ये दुनिया में तीसरे नंबर पर बनी हुई है। वहीं रोजाना कोरोना मरीजों की संख्या तेजी से बढ़ रही है। स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक पिछले 24 घंटे में कोरोना के नौ हज़ार नौ सौ पचासी नए मामले सामने आए, जबकि इस दौरान दो सौ उनासी मरीजों की जान गई। देश में कोरोना मरीजों की संख्या अब दो लाख छहत्तर हजार पाँच सौ तिरासी हो गई है, जिसमें से एक लाख तैंतीस हजार छः सौ बासठ मामले एक्टिव हैं। वहीं देश में Coronavirus के कारण अब तक सात हजार सात सौ पैंतालीस मरीज अपनी जान गंवा चुके हैं। हालांकि कोरोना मरीजों के ठीक होने की संख्या में भी इजाफा हुआ है। अब तक एक लाख पैंतीस हजार दो सौ पाँच लोग ठीक हो चुके हैं। बता दें कि ऐसा पहली बार हुआ है जब कोरोना से ठीक होने वालों का आंकड़ा कोरोना मरीजों से ज्यादा है। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.